पीछे ही एक मामला आया, हेल्थ सेक्रेटरी ने जो आउटसोर्सेज पे लगे हुए एम्प्लॉय थे, उनको तीन लोगों को अपने घर में झाड़ू पोछे सफाई के लिए रखा। जो लोगों के हेल्थ को देखने के लिए रखे हुए कर्मचारी थे, उनको हेल्थ सेक्रेटरी ने अपने घर पे काम के लिए रखा और उसके उपरांत अगर उन्होंने आवाज़ उठाई तो उन तीनों को उनको नौकरी से निकाल दिया गया। एनआरएचएम के तहत जो एम्प्लॉय कोविड में सेवा की, जिन जिन एम्प्लॉई ने लोगों की सात हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉय जो हैं वो अभी तक चाहे आईपीएच में कर रहे हो, पीडब्ल्यूडी में कर रहे हो, उनको उन, उनकी छुट्टी जो है वो कर दी गई है। ये कैसी सुख की सरकार है? लोगों ने, जिस जनता ने आपको वोट दे के चुना, आपको सत्ता में लाई और आ, आप उनके लिए सुख की सरकार बन के नहीं, दुख की सरकार बन के आए हैं। मुख्यमंत्री का ये बयान बड़ा निंदनीय है कि ये ठेकेदार के लोग हैं। अब आउटसोर्सेज रखे हैं, चालीस हज़ार एम्प्लॉय हिमाचल प्रदेश में काम कर रहे हैं और अब उनके ऊपर भी खतरा मंडराने लगा है। ये सरकार जो सत्ता में आई है, रोजगार पाँच लाख रोजगार देंगे ऐसे करके सत्ता में आई है, लेकिन क्या जनता को ये पता था, क्या बेरोजगारों को ये पता था कि ये सरकार जो है वो सत पाँच लाख एम्प्लॉय बेरोजगारों को रोजगार देने नहीं, अपितु जो लोग लगे हुए हैं, जो बेरोजगार अभी आउटसोर्सिंग के थ्रू लगे हुए हैं, उनको भी निकालने का काम कर रही है। मैं इसकी कड़ी निंदा करता हूँ और उसकी जांच की मांग भी करता हूँ।